हेलो दोस्तों मैं हूँ आडियाडवाई और आप देख रहे हो इंट्रो बाइक्स यूट्यूब चैनल बाइक्स रिलेटेड हडिक टाइप के इंफर्मिशन आपको इसी चैनल में देखने को मिल जाते हैं दोस्तों यह है आपके सामने बिल्कुल नया मोडल है बजाज सीटी सीडिस का तो इसके बाड़े में मैं आपको फूल डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं इसका प्राइस कितना है अभी माइलेज कितना होगा और इसके टॉप स्पीड वगड़ा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं सो मेक शियूर कि आप इस वीडियो को एंड तक पूरा देखिए तो दोस्तों पहले सबसे पहले मैं आपको चाहूंगा कि इसका वाक एराउंड लुक्स मैं थोड़ा आपको दिखा दूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टैंक देख सकते हैं बिल्कुल नया ग्राफिक्स के साथ और यहाँ पे 125X लिखा हुआ है आप देख सकते हैं य यहां पे आप देख सकते हैं front looks, front पे round headlamp और यह देखिए इसका side profile आप देख सकते हैं alloy wheel दिया हुआ है और सब कुछ लगभग जो भी एक perfect motorcycle के लिए retro motorcycle के लिए होना चाहिए सब कुछ features और looks इस bike में आपको देखने को मिल जाएगा और यह देखिए 125 का जो logo है और यह है दो और मैंने ride करके देखा भी है इसको और दोस्तों यह जो seat है ना यह platina age gear model में दिया करता था प्लाटीना बजाज की तरफ से तो अभी यह city series में भी आपको देखने को मिल गया और बहुत ही आड़ामदायक seat है और tank pad है यहां पे tank के side पर आप देख सकते हैं तो यह भी आपक thighs को hurt होने नहीं देता अभी बात करते हैं इसके tires के बारे में दोस्तों तो इसमें आपको front की तरफ 8017 section का tire देखने को मिल जाता है और इसके DR की तरफ आपको 190 17 का tire देखने को मिल जाता है दोस्तों इसमें आपको fully tubeless tires देखने को मिल जाते हैं तो अगर आप long पे निकलते हो तो tire puncture होने का कोई tension इसमें आपको नहीं मिलेगा तो आप tension free होके ride कर सकते हो और यह देखो दोस्तों इसका silencer muffler बिल्कुल नया है आप देख सकते हो और यह इसका side profile यह इसका जो looks है मुझे बहुत ही बढ़िया लगा overall एक retro perfect motorcycle लगा मुझे और दोस्तों यह देखिए इसक chain cover है बिल्कुल metal का है बिल्कुल मैंने देख रखा है इसको पूरा metal का है plastic chain cover नहीं मिलता full metal का मिलता है तो quality बहुत ही बढ़िया है build quality बहुत ही सही है और दोस्तों यह है इसका front का disc brake आप देख सकते हैं इसके front में आपको 240 mm disc brake देखने को मिल जाता है और braking performance बहुत ही बढ़ है और अगर आपका front में disc दे रहा है तो पीछे drum भी अच्छा खासा होना चाहिए तो यह उसमें आपको मिल जागा है यहां पे आप देख सकते हैं यह है इसका 130 mm drum brake तो drum brake का quality जो है बहुत ही बढ़िया है कुछ-कुछ bikes में जैसे edge gear में क्या था कि 110 mm दिया गया था रियर प दोस्तों यह है इसका front suspension आप देख सकते हैं suspension के ओपर cover दिया गया है और यहां पर आपको 125 mm का travel देखने को मिल जाता है suspension में front की तरफ आप देख सकते हैं और यह है आपका rear का suspension तो इसमें आपको spring in spring suspension मिल जाता है और यह 110 mm travel का ठीक है तो काफी जादा या dual spring भी कह सकते हैं इसको काफी ज्यादा comfortable आपका जो riding है वो होने वाला है अब दोस्तों बात करते हैं the main thing the heart of this bike यानि कि इसके engine के बारे में तो इसमें आपको 124.4 cc single cylinder four stroke air cool DTSI engine मिल जाता है यानि कि digital twin spark ignition engine और दोस्तों इसका board है 52 mm इसका stroke है 58.6 mm और यह देखिए सामने की तरफ एक bash plate भी द ना हो आप देख सकते हैं सामने इसका engine guard दिया हुआ है और दोस्तों इसका maximum power है 10.9 bhp at the rate 8000 rpm और इसका maximum torque है 11 newton meter at the rate 5500 rpm दोस्तों इसमें आपको 5 speed gear transmission देखने को मिल जाता है और इसका जो gear का जो setup है बहुत ही easy setup है यह वाला same setup आपको platina edge gear में देखने को मिलता था तो वहीं आपको इसमें भी देखने मिलता है ऐसे कुछ बाइक में होता है की one down four up ऐसा कुछ नहीं है इसमें इसमें बहुत ही simple सा एक gear transmission दिया हुआ है जिसमें आपको all down fifth gear तक आप जा सकते है all down इसका shifting pattern है आपको मैं यहां पे थोड़ा दिखा देता हूं यह देखिए यहां पे indication द करेंगे तो neutral पर आ जाएगा तो बहुत ही easy setup है gear का और दोस्तों यह इसका sari guard आप देख सकते हैं तो घर के महिलाओं के लिए बहुत ही जरूरी है sari guard और यह है इसका seat और grab rail grab rail में आपको carrier भी देखने को मिल जाएगा और दोस्तों यह देखिए इसका tank बहुत ही muscular है और द जो राइडिंग है उसको बहुत ज्यादा comfort प्रोवाइड करता है और आप देखिए यहां पे बारेंड भी दिया हुआ है मतलब handlebar के side में आप देख सकते हैं यह देखने में बहुत ही stylish लगता है बारेंड अभी दोस्तों जान लेते हैं इसके body dimensions के बारे में तो इसका जो wheel 500 mm यानि की 700 mm और इसका बाकी instrument console अपको fully analog form में मिल जाता है और इसमें 3 AH यानि की ampere वार्ट वी रेले टाइप बैटरी मिलता है headlamp मिलता है 35 watt का और इसमें आप को पर के side में DRL भी मिलता है LED DRL और दोस्तों इसका mileage आपको लगब मिलने वाला है 65 to 75 km per liter जी हां दोस्तों इत while riding condition के ओपर और दोस्तों इसका जो top speed है मीटर में तो आपको show होगा 120 टक 120 km पड़ावर तक लेकिन आपको इसमें लगबग 110 km पड़ावर तक का top speed आड़ाम से मिलने वाला है क्योंकि एक 125 सेग्मेंट का बाइक है जैसा कि हम जानते है कि प्लैटीना 110 में प्लैटीना एज जो model है उसमें जो top speed आता है वह है 110 km पड़ावर एक्चुल में आता है उतना तो इसमें भी 110 से थोड़ा ज्यादा ही आएगा और दोस्तों इसका जो अभी एक showroom प्राइस चल रहा है वह 74,355 रूपीज ओनली तो आप सोचिए बहुत ही कम प्राइस में ये बाइक लॉंच हो चुका है और आप जाके इसको ज़रूर खड़ी दिये अगर आपको एक ऐसा बाइक चाहिए जिसमें परफेक्ट शफिशेंट पावर टॉर्क माइलेज परफॉर्मेंस कमफर्ट सब कुछ आपको एक कमबाइन पैकेज में मिले तो आइटिंक इस बाइक दी ऑल न्यू बजाज CT 125X is the best choice for you. I hope आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए I want 1000 likes in this video अगर 1000 likes आ गया तो मैं ये वाला test ride review यहां पे upload करने वाला हूँ ठीक है दोस्तों तो 1000 likes and do subscribe to my channel intro bikes thank you friends मिलते हैं अगली वीडियो में भnd